नमस्कार दोस्तों वन इंडिया में आपका स्वागत है आईपेल की शिरुवात होने में अब केवल एक ही हपते का समय बचा है ऐसे में मैदान के साथ साथ टीम की ओफ फिल्ट तयारी भी जोरो शोरो से चल रही है महिंदी सिंग दोनी ने चेन्याई सूपर किंग्स के सीजन के पहले फोटो शूट में हिस्सा लिया दोनी के साथ कई दूसरे खिलाडी भी शूट में शामिल हुए और शूट के दौरान सोसल डिश्टेंसिंग पर पूरा ध्यान दिया गया आईपेल के तेरवी सीजन का आगाज 19 सेतंबर से हो रहा है सीजन का उत्खाटन मैच डिफेंडिंग चैपियन मुंबई इंडियन्स और चन्याई सूपर किंग्स के बीच खेला जाएगा कुरोना वाइरस के वज़े से ये टूर्नामेंट इस साल यू एई में खेला जा रहा है और इसका फाइनल मैच 10 नौमबर को खेला जाएगा इससे पहले चन्याई से जब CSK के कुछ खिलाडी प्लेन से यू एई आये थे प्लेन में सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करने पर खिलाडीयों की काफी आलोशना हुई थी इसके बाद CSK के दो खिलाडी समेट 13 लोगों का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया था इस वज़े से खिलाडीयों को एक हफ़ते ज़ादा क्वारंटाइन में रहना पड़ा था बाकी टीमों की मैदान पर पैक्टिस शुरू हो गई थी लेकिन CSK के खिलाडीयों ने एक हफ़ते बाद मैदान पर ट्रेनिंग शुरू की थी चेनाई सूपर किंग्स अप सोशल डिस्टेंसिंग और दूसे नियमों का खास ख्याल रख रही है ऐसे में जब CSK का पहला शुट शुरू हुआ तो सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रखा गया शुट के दौरान किलाणियों की कुरसियां दूर दूर पर रखी हुई दिखाई दी CSK ने शुट की कुछ फोटो शोशल मीडिया पर शेयर की है इन फोटो में धोनी भी खास अंदाज में दिखाई दे रहे हैं जो फैंस को काफी पसंद आ रहा है CSK ने फोटो शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा सीजन का पहला शूट नए नॉर्मल के साथ बता दे कि मुंबई के बाद चिन्याई सूपर किंग से ऐसी आई पेल टीम है जिसने तीन बार इस खिताब को जीता है CSK ने ना केवल तीन बार आई पेल खिताब जीता है बलकि वो आई पेल इतिहास की अकेली ऐसी टीम है जो हर बार प्ले आफ में पहुंची है चिन्याई ने 2010, 2011 और 2018 में महेंजी सिंग धूनी की कपतानी में आई पेल ट्रॉफिय जीती है पिलाल के लिए खबरों में इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं One India